मैं आसा करता हूँ कि आप गर्पे सब सिल्ख से तोगे आज हम संस्कत्र व्याकरण में महाईशु शुत्र के बारे में पढ़ेंगे। महाईशु शुत्र किसे कहते हैं, बढ़ विचार के हैं, परतियार होगा मंदर के कैसा निर्मान होता है। इसके बारे में हम जानकरी राख करते हैं। किसी भी वासा को सीखने के लिए उसमें गणों का ज्यान होना बजो दिया। हमें बासा पर अधिगार कब होगा जब हमें गणों की जानकरी ओगड़ी। अब बासा को साही तरह से इसका प्रयोग नहीं करते हैं। आप जिसे आपके वासा को सीखने के लिया। किसी भी बासा को मूल से सिखने के चाहे संस्क्रत की हो चाहे हिंदी की हो चाहे अंग्रेजी की हो क्यों कोई भी हम अगर हमें बासा सिखनी है तो हमारे बासा का जो मूल होता है मुल होता है वो वण हो उसको सीखना बहुत जरूव है किसी भी वाषा को मुल से सिखने के ये वर्ध उत्रा नम मुला का ज्ञान। कि का टीक कि है कि नियुक्त की सब्क थीगा क्या वर्ण की तो संस्क्रत हुआ कर बला संस्क्रत बसंडे स्ल पान के अक्षाद नहीं हिस विद्वान का Arena जिबान दो जनोंने आपने के अश्टरणक परशित गरंद की रचने की इस है इसी परशित गरंद में संपर संश्कर्ट व्यातरान का ज्यान सिर्ख किया और संग्रीद किया विर मैर्शी पाणिने चौदा मैर्शी शुत्र से परत्यारों का प्रूग की आप यह नहीं नहीं- cm यानि संक्र भगवान की भ़स्तापसय की थी उस तपस्यस से भगवान संक्र बहूत क्रसन वोए और उन्हों Dakis Irhan Ra es जो नौनी को बजाय तो नें की estamely के निकिल और किसेकेंड नुक्रा वापसजणा रॉनक με uh कि ऐसे 2 बावर निने मों को मज़ाया तबको सब्सक्राइब फैर्ट जुन दावनों की डवनी निकिने उन 14 वढ़ों की दोणी को संजीश करके है मेरशी पा री कि नाए च हमज Penal wider बढाए और महेश यानी स्विजी के ईतन में निकल निकले इन होड़ों के कारण इसे महाषु शुकर का देना मैंसिर सुत्र क्या है और कितने हैं आगे हम बते हैं आपके ब्लेक वर्टे मैंने मैंसिर सुत्र के चौदा बढ़ों को लिखा है एक गो तील जाटाचे साथा दस गया है ठीक है आप देखों चौदा बढ़ों में आई उना री ली का ए ओ अना आई ओ頂चा हायावाराट याना अनामा जाब ना ना भाना घा डादर राशा जाब धाडदर साथा पा चार्डर चार्डर चा तार्डर रा », ये चौदा बढ़ों चब्दा बन अपने महिस्य सुत्र कहलते हैं और चब्दा बनों के पत्ति अपने पिछिल जी के बंबूसे होई अब आप देखो ये जो पहला सुत्र ए जित्री सुत्र है उसके अंत में देखो ये हलंत लगा हुआ जिसे इत संग्या करते है इसे हसलिक तभक ये मकषय जिए तो ये मैं तेक्त श्कत में है कि जलांटस्यो क από चज़ा के सब्सक्राव होगा उना सब्सक्राणा ओधं trabalhे इस्का लोक होगा नाश्क में नाश्क में डितरी वर्ल अब इसके इन वड़ों का लोग हो जाता है इन वड़ों को सर्फ पर्तियार में प्रियों करने के लिए लगाया है और इसका हम लोग कर दोते हैं अब जिसे हम प्रतियार बनाते हैं हम नाइसु शुत्र को कैसे याद करते हैं कैसे याद रखना है तो इदेवर अब जिसका है इसका प्रतियार बनेगा और नौ अब मैंने प्रतियार लिखा था मैंने प्रतियार के बनाते हैं किसी चीज को हम अगर संसित में लिखते हैं तो उसको हम प्रतियार करते हैं तिक है आपने महसी आणिनी ने 42 परतियारों की रसले की ती 42 परतियारों का प्रियोग किया है महसी ने तो 42 परतियारों का प्रियोग किया लेकिन भतमार में अभी 44 परतियार है आप जिसके इसका क्या हुआ आ ना तिक है आ और ना के बीच में आ, आ, न, के बीट में कितने होने हैं, आ, इ, ओ, न, ये आना तो सिर्फ खाली पट्यार बढाने के लिए किया, सिर्फ संदी क्या रहेगा, आ, इ, न, आ, इ, ओ, और न, अब जिससे दूसरे का बढ़ेंगे अपल, तो री, का, तीसरे का बढ़ेंगे, तो ए, न, इसका बढ आ, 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 आ भी इसका होगा कर एग स्र स्र कर स्रा ना स्रा हवल त स्रों置 आफ्रद कता है यह परत्यार का आफ्र डाहे नहीं इसमें आना में हम इसे प्रत्यार बने करता हो अपर आ और का मैंने मना जी आ और का परतिया है ठीक है आ और का तो आ और का के बीच में को को समण आरें आ इ उ ठीक है ये ती ना प्या आ तिरी और ली री और ली पाच मना आरें यहार बीच में जोढन आए गे है तो उसका फत्या तेसा मैं सिपारिय में ले ए ओ ऐ आउ ये सब स्वर है ये सबी क्या है स्वर तो अ से लेकर दाश भाला क्या है वण्च अच अच्छ अच्छ और ये सब क्या हुआ वह स्वर ये आपन फ्रोप संस्कत में अच भी केते हैं और ये नौ बन जों इतने इसी तरह से वेंजन में देखो हा से लेकर लग हा लग अब इसके हा और लग के बीट में जिटने हैं भी वेंजन हैं वस सब आगे काया बारादा लाला इस सब वड हल में आगया और हल को अपन वेंजन देखने कि अब इसमें बहुत सब्सक्राइब कि इसमें हा एक असा बाणे जिसके दो बार पुर्णाब्ती हुए है हव एक असा बने पूरे इसमें दो बार इसकी पुल्णाब्ती हुए एक तो यह आपे हव और एक याँ एक तो पांचया में और एक चोग रहा है इसमें से हम आई से शुत्र की रिच्णा खशतेम इस शुत्र को याज रस चापते हैं ठीक है थैंक्यू